हेलो दोस्तों, मैं अमन वर्मा आपके अपने YouTube channel right to educate में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Inequality Virus Report, जिसे आप असमानता वायरस रिपोर्ट भी कह सकते हैं। हाल ही में Oxfam International द्वारा जारी की गई असमानता वायरस रिपोर्ट में बताया गया है कि COVID 19 महामारी ने भारत और दुनिया भर में असमानताओं में काफ़ी अधिक वृद्धि की है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि COVID 19 ने लगभग हर देश में आर्थिक असमानता को बढ़ाया है। इस रिपोर्ट में नज़र डालने से पहले हम Oxfam International के बारे में जान लेते हैं। इसका गठन 1995 में किया गया था। ये एक स्वतंत्र गैर सरकारी संगठनों का एक समूह है। इसका उद्देश्य गरीबी और अन्याय को कम करना है और ऑक्सफैम अंतर्राष्ट्रीय सचिवालय नैरोबी, केन्या में स्थित है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि Pandemic का असर अमीर और गरीब पे अलग अलग देखने को मिला है। भारत ने महामारी के शुरुआती दौर में लॉकडाउन को कठोरता से लागू किया था। इस लॉकडाउन के परिवर्तन के कारण अर्थव्यवस्था में काफ़ी ठहराव देखने को मिला था, जिस कारण बेरोजगारी और भुखमरी जैसी समस्याएं पैदा हो गई थी और लोग माइग्रेट करने को मजबूर हो गए थे। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि जहां अमीर लोग महामारी के सबसे बुरे प्रभाव से बच, बचने में सक्षम थे, वहीं औपचारिक क्षेत्र के कर्मचारी खुद को आइसोलेट करके घर पे काम कर रहे थे और वहीं हम देखें तो अनौपचारिक क्षेत्र के श्रमिकों की आजीविका खो चुकी थी और वो माइग्रेट करने के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान विवश थे। यदि हम बात करें लॉकडाउन के दौरान भारतीय अरबपतियों की संपत्तियों के बारे में तो 35% की वृद्धि दर्ज की गई है। वहीं 2009 के कंपेयर में अगर हम बात करें तो 90% की वृद्धि दर्ज की गई है। इसके साथ ही 90% की वृद्धि के साथ 422 बिलियन अमेरिकी डॉलर पहुंच गई है। इससे भारत अरबपतियों की संपत्ति के मामले में अमेरिका, चीन, जर्मनी, रूस और फ्रांस के बाद छठी रैंकिंग में आ गया है। अगर हम बात करें Informal Sector की तो COVID 19 का सबसे बुरा प्रभाव Informal Sector पर ही पड़ा है, क्योंकि इस क्षेत्र में 122 मिलियन नौकरियों में से लगभग 75% नौकरी समाप्त हो गई। अनौपचारिक श्रमिकों के लिए घर से काम करने के लिए अपेक्षाकृत कम अवसर थे। इसी कारण औपचारिक क्षेत्र की तुलना में इस क्षेत्र में अधिक नौकरियां समाप्त हुई। COVID 19 के समय जैसे जैसे शिक्षा को ऑनलाइन किया गया, भारत ने असमानताओं के एक नए विकराल रूप डिजिटल डिवाइड को देखा, जहां एक तरफ शहरों में इंटरनेट, कंप्यूटर, स्मार्टफोन आसानी से सभी के पास उपलब्ध होते हैं, वहीं दूसरी तरफ गांव में देखा गया है कि 20% परिवारों में से केवल 3% के पास कंप्यूटर और 9% के पास इंटरनेट की पहुंच थी। और यह भी देखा गया है कि स्कूली शिक्षा के लंबे समय तक बाधित होने के कारण स्कूल ड्रॉपिंग रेट डबल हो चुके थे। रिपोर्ट में पाया गया है कि भारत में कोई सही Health डाटा ना होने के कारण विभिन्न समुदायों के बीच स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का अनुमान लगाना मुश्किल है। भारत में COVID 19 के मामले में विश्व भर में दूसरे नंबर पर है। वहीं COVID 19 की मार सबसे अधिक गरीबों को झेलनी पड़ी है, क्योंकि अमीर इंसान कहीं भी पैसे देके अच्छा इलाज उपलब्ध करवा सकता है। वहीं हम बात करें गरीबों की तो जनसंख्या घनत्व जहां सबसे अधिक देखने को मिला है और बुनियादी सुविधाएं जैसे शौचालय, पानी जैसी समस्याएं जहां अधिक देखने को मिली हैं, वहीं COVID 19 के केसेस भी बढ़ते हुए नज़र आए हैं। अगर हम स्वास्थ्य सुविधाओं की बात करें तो भारत में केवल 20 परसेंट परिवार में से 6 परसेंट परिवार ही ऐसे हैं जहां बेहतर स्वास्थ्य संबंधी सुविधाएं उपलब्ध। यदि जाति के संदर्भ में देखें तो एससी कास्ट में सिर्फ सैंतीस पॉइंट दो परसेंट परिवारों और एसटी कास्ट में पच्चीस पॉइंट नौ परसेंट परिवारों की अच्छी स्वास्थ्य सुविधाओं तक पहुंच थी, जबकि सामान्य आबादी के लिए यह आंकड़ा केवल पच्चीस पॉइंट सेवन परसेंट ही था। और अगर हम लैंगिक असमानता की बात करें तो भारत में पुरुषों के मुकाबले महिलाओं में बेरोजगारी की दर अधिक देखने को मिली है, जो कि 15 परसेंट से बढ़कर 18 परसेंट हो गई है। हमारी जीडीपी में इसका योगदान लगभग 8 परसेंट है और या कहें हम 218 बिलियन अमेरिकी डॉलर का नुकसान होता दिख रहा है साफ साफ। Institute of social studies trust के एक सर्वे के अनुसार जिन महिलाओं ने अपनी नौकरी नहीं गंवाई है उनकी आय में से भी तिरासी परसेंट तक कटौती की गई है। यह अनुमान लगाया गया है कि परिवार नियोजन सेवाओं के बंद होने के कारण 2.95 मिलियन अनपेक्षित गर्भधारण देखने को मिला है। वहीं 1.80 मिलियन गर्भपात असुरक्षित तरीके से किया गया है, जैसा कि गांव में आमतौर पर आए आया को बुला के किया जाता है। वहीं 2165 माताओं की मृत्यु देखने को मिली है। महामारी ने महिलाओं के खिलाफ घरेलू हिंसा को काफ़ी बढ़ा दिया है। नवंबर 2020 तक यह 60 परसेंट की वृद्धि देखी गई है इसमें, जो कि पिछले 12 महीनों में सबसे अधिक है। Domestic Violence पे आप हमारी नेशनल कमीशन फॉर वुमेन की एक रिपोर्ट हमने जिस पे वीडियो बनाई है, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक ले सकते हैं और वीडियो को देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि हम किसी एजुकेशन से रिलेटेड टॉपिक पे वीडियोस बनाएं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पे बता सकते हैं। और ऐसी ही जानकारी के लिए आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और आप हमें टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।